नमस्कार बच्चों, तो आइए अपने थर्ड चैप्टर के कहानी को आगे लेके चलते हैं, जिसका नाम था linear equation of two variables. तो प्यारे बच्चों, जैसा कि हम लोगों ने इस चैप्टर के अंदर सबसे पहले क्या सीखा कि भाई दो लाइनों के बीच में कैसे रिलेशंस होते हैं, जैसे कि पैरेलल, कोइंसिडेंट और तीसरा क्या था, इंटरसेक्टेड। हिंदी में प्रतिच्छेदी, समांतर और संपाती, ये तीन पढ़े थे हमने। उसके बाद बच्चों हमने इसके कुछ कंडीशंस पढ़े कि इनको पहचानते कैसे हैं। फिर हमने क्या पढ़ा, सब्स्टिट्यूशन मेथड पढ़ा। क्या पढ़ा हमने, सब्स्टिट्यूशन मेथड। और उसके बाद प्यारे बच्चों हमने वर्ड प्रॉब्लम पढ़ना सीखा था, जिसमें से मैंने आपको तीन क्वेश्चंस करवा दिए थे और मैं उम्मीद करता हूं कि आपने उन तीन क्वेश्चनों की प्रैक्टिस भी अच्छे से कर ली होगी। और ये बहुत अच्छी बात है कि कल मुझे बहुत अच्छा लगा कि बच्चों ने मुझे इतने सारे डाउट्स भेजे, फिर मैंने उनको डाउट क्लियर किए और फिर मैंने कुछ ये भी बताया कि आपके कोर्स से क्या हट गया है। सिर्फ इसी चैप्टर में से आपके कोर्स में हटा है, बाकी किसी चैप्टर से नहीं हटा है, ठीक है। जो आपका सेकंड चैप्टर है ना, बस उसी में से आपके कोर्स से हटा हुआ है, बाकी किसी चैप्टर से कोई भी टॉपिक हटा नहीं है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। थ्री पॉइंट थ्री में जो हमारे आगे के वर्ड प्रॉब्लम्स रह गए थे, हमें उस पर बात करनी पड़ेगी। तो देखो जरा, हाँ जी, तो भाई ये देखो, मैं एन सी ई आर टी ऐप निकाल लेता हूं पहले टेंथ, और ये रहा हमारा थर्ड चैप्टर। चलिए तो शुरू करते हैं बिना किसी देरी के फटाफट। ये देखिए प्यारे बच्चों, आ गए हम three point three three point three question number third के तीन क्वेश्चन कर लिए थे, ठीक है। अब थर्ड का फोर्थ पार्ट करना है हमें। थर्ड का क्या करना है, फोर्थ पार्ट। तो आज हम करने जा रहे हैं थ्री पॉइंट थ्री के थर्ड का फोर्थ पार्ट, थ्री पॉइंट थ्री के थर्ड का फोर्थ पार्ट, ठीक है। क्वेश्चन में क्या कहा गया है पहले फटाफट देख लेते हैं। बोला है the taxi charges in a city consist of fixed charge together with the charge for the distance covered. For a distance of ten kilometre the charges paid is एक सौ पांच रुपए, one hundred five rupees, and for journey of fifteen kilometre the charges paid is one fifty five rupees, एक सौ पचपन रुपए। What are the fixed charges and the charges per kilometre? How much does a person have to pay for travelling a distance of twenty five kilometre? देखो कितना आसान क्वेश्चन है। हिंदी में क्या बोला गया है कि भाई एक टैक्सी है जो चार्ज लगा रहा है आपके ऊपर। किस प्रकार का चार्ज? अगर आप यात्रा करते हो, ठीक है, अगर आप ट्रेवल करते हो तो आपके ऊपर चार्ज लगा रहा है। और चार्ज कैसे लगा रहा है कि कुछ फिक्स चार्ज लगा रहा है और उसके बाद हर किलोमीटर पे चार्ज लगा रहा है। मेरी बात को ध्यान से समझना, अभी मैं अच्छे से समझाऊंगा। फिर बोला है कि भाई दस किलोमीटर के ना एक सौ पांच रुपए लगते हैं ट्रेवल करने में, और पंद्रह किलोमीटर के एक सौ पचपन रुपए लगते हैं ट्रेवल करने में। तो बताओ फिक्स चार्ज क्या है और पर किलोमीटर चार्ज क्या है, ठीक है, मतलब प्रति किलोमीटर कितना चार्ज लग रहा है। और बताओ अगर कोई व्यक्ति पच्चीस किलोमीटर दूर जाता है तो उसे कितने रुपए देने पड़ेंगे। तो पहले क्वेश्चन समझो, क्वेश्चन समझो ध्यान से। एक बंदा है भाई ए, ठीक है भाई, वो यहां पे एक टैक्सी में बैठा, ठीक है, एक टैक्सी में बैठा, ठीक है, ये टैक्सी में बैठ गया। अब टैक्सी में जब ये बैठा, ठीक है, ए पर्सन जब टैक्सी में बैठा तो आपने कई बार देखा होगा कि अगर आप ऑटो में बैठते हो, टैक्सी में बैठते हो, तो वो देखा होगा आपने वो मीटर चालू कर देते हैं, ठीक है। आजकल तो चलो भाई ओला वगैरह है, लेकिन आप लोग अपने घर वालों से पूछना, अपने पेरेंट्स से पूछना, तो उन्होंने अपने टाइम पे ऐसा देखा है कि जैसे ऑटो में बैठते थे ना वो ऑटो रिक्शा में, तो तुरंत ना एक हैंडल सा होता था, उसको नीचे कर देते थे या ऊपर कर देते थे। तो इसका मतलब है कि मीटर चालू हो गया है। इसका मतलब क्या होता था कि मीटर चालू हो गया है। अब पता है क्या इसमें मीटर चालू का मतलब क्या, कि प्यारे बच्चों जैसे ही आप ऑटो रिक्शा या टैक्सी में बैठते हैं तो उनके अंदर ना उसका मीटर लगा होता है और वो मीटर को चालू कर देते हैं। मीटर चालू करने का मतलब ये हुआ कि आप जैसे ही ऑटो में या टैक्सी में बैठे तो आपके ऊपर एक फिक्स चार्ज लग गया। समझ रहे हो मेरी बात? आपके ऊपर क्या लग गया? एक फिक्स चार्ज लग गया। और एक बात और बताता हूं, अब उसके बाद आप आगे एक कदम भी ना चलो, वो फिक्स चार्ज आपको देना पड़ेगा। ये गवर्नमेंट रूल होता है कि भाई अगर आप एक टैक्सी में बैठे और टैक्सी में बैठे और बैठ के आप थोड़ी दूर गए, लेकिन आपको कुछ काम याद आ गया, आपने कहा कि भाई छोड़ दो, मेरे को यहीं उतरना है, मेरे को आगे नहीं जाना, तो अगर जो भी उसका फिक्स चार्ज होगा, दस रुपए, पांच रुपए, पचास रुपए, जो भी फिक्स चार्ज होगा, ठीक है, मुझे नहीं पता कितना होता है, अब तो शायद बढ़ गया होगा, तो अब क्या है, जैसे वो भी इसका फिक्स चार्ज होगा ना, चार रुपए, पांच रुपए, दस रुपए, जो भी होगा वो आपको देना ही पड़ेगा, चाहे आप भाई थोड़ी सी ही दूरी पे चले गए हो। अगर उसने मीटर चालू कर दिया तो आपको भाई वो किराया देना पड़ेगा। समझ में आ रही है बात? तो बच्चों इसी तरीके से बोला गया कि ए, ए एक बंदा है, मान लो वो टैक्सी में बैठ गया। अब टैक्सी में वो जैसे ही बैठा, बैठते ही मैंने क्या बताया, उसके ऊपर एक फिक्स चार्ज लग जाएगा, यानी फिक्स चार्ज तो एक अलग वैल्यू हो गई। अब अब अगर ये ट्रेवल होके यहां पर आता है, जो कि यहां से कितने किलोमीटर दूर है, दस किलोमीटर दूर है, कितने किलोमीटर दूर है, दस किलोमीटर दूर है, तो बच्चों हर किलोमीटर के अलग पैसे लगते हैं। बैठने के अलग पैसे लग गए, जैसे ही बैठा, बैठते उसमें मान लो ऐसा हुआ कि भाई मान लो फॉर एक फॉर एग्जांपल मान लो मैं टैक्सी ड्राइवर हूं, ठीक है, एक इंसान मेरे पास आया, एक व्यक्ति मेरे पास आया, कह रहा हाँ जी हमें दस किलोमीटर दूर तक वहां मान लो ऐसे धौला कुआं जाना है, फॉर एग्जाम्पल उसने बोला धौला कुआं जाना, मैंने कहा ठीक है जी चलेंगे, ठीक। अब उसने कहा कि ठीक है भाई फिर गेट खोलो बैठते हैं भाई, मैंने गेट खोल दिया, वो बैठ गया। अब जैसे ही वो बैठा मैंने मीटर चालू कर दिया, ठीक है। मीटर चालू करने के बाद अभी मैं सौ मीटर ही गया, उसने क्या बोला कि जी मेरे को नहीं जाना, तो नहीं जाना तो भाई क्या आपको फिक्स किराया देना पड़ेगा, ठीक है। आपको क्या देना पड़ेगा, एक फिक्स किराया देना पड़ेगा, चाहे आप भाई सौ मीटर जाओ चाहे मेरे मीटर चालू होते ही उतर जाओ, ठीक। लेकिन वो भाई साहब क्या हुए, पूरे दस किलोमीटर गए, तो मतलब क्या, मतलब उनके बैठते ही मान लो मैंने फिक्स चार्ज दस रुपए तो लिए ही, और फिर वो जितने किलोमीटर दूर गए हर किलोमीटर का मैंने उनसे दो रुपए लिया, हर किलोमीटर का मैंने उनसे कितने रुपए लिया, दो रुपए। तो देखो दस रुपए तो मैंने बैठते ही चार्ज लगा दिया था उनके ऊपर, दस रुपए तो मैंने बैठते ही उनके ऊपर चार्ज लगा दिया था। और जैसे जैसे वो दस किलोमीटर के लिए आगे बढ़े, ठीक है, तो दस किलोमीटर तक पहुंचते ही, तो दस किलोमीटर तक पहुंचते ही दस किलोमीटर ये, और हर किलोमीटर के कितने रुपए, दो रुपए, तो यानी बीस रुपए हो गए। कितने रुपए हो गए, बीस रुपए। तो बीस रुपए तो क्या हुआ, दस किलोमीटर ट्रैवल करने का, और ये दस रुपए क्या हुआ, गाड़ी में बैठने का फिक्स किराया। तो दस रुपए और बीस रुपए, तो कितने हो गए टोटल भाई, तीस रुपए उन भाई साहब का किराया हो गया। समझ में आ रही है बात? तो इस तरीके से हमने क्या किया भाई, गाड़ी में बैठने का फिक्स किराया भी देखा, और साथ ही साथ गाड़ी में जैसे जैसे हम लोग क्या कर रहे हैं, हर किलोमीटर आगे बढ़ रहे हैं, तो हमें भाई उतने रुपए का किराया मल्टीप्लाई कर देना है। मतलब जैसे कहने का मतलब क्या है कि मान लो इनको दस किलोमीटर जाना है, लेकिन ये भाई साहब जो है, ए भाई साहब पांच किलोमीटर बाद ही उतर गए, तो अब इनको किराया किस हिसाब से देना पड़ेगा भाई, फिक्स किराया तो चाहे आप एक किलोमीटर जाओ चाहे एक किलोमीटर भी मत जाओ, फिक्स किराया तो देना ही पड़ेगा। अब जो पांच किलोमीटर तक गए तो मल्टीप्लाई बाय क्या, दो, क्यों, अगर दो रुपए रेट चल रहा है तो तीन चल रहा है तो तीन रुपए, चार चल रहा है तो चार रुपए, तो पांच दिया पंद्रह रुपए ये और दस रुपए ये, तो मतलब उनको पच्चीस रुपए देना पड़ा। समझ रहे हो? तो इस तरीके से बच्चों हमें पर किलोमीटर का भी रेट निकालना है और हमें एक जो फिक्स किराया है, फिक्स रेंट है, वो भी बताना है, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन शुरू करते हैं, अब तक आपको समझ में आ गया होगा। देख लो एक एक बात मैं बिल्कुल डिटेल में लेके चल रहा हूं, ये नहीं कि भाई क्वेश्चन आया फटाफट करा दिया ये वो खत्म, नहीं, एक एक पॉइंट को पकड़कर पूरा अच्छे से लेके हम उसको एक्सप्लेन करते हुए चल रहे हैं, ताकि आपके सामने एक दूर दूर तक कोई समस्या खड़ी ना हो, ठीक है। तो चलिए थ्री पॉइंट थ्री का थर्ड क्वेश्चन है, सॉरी थ्री पॉइंट थ्री के थर्ड का फोर्थ क्वेश्चन है। क्वेश्चन में बोला गया है कि भाई टैक्सी का कोई फिक्स चार्ज है, तो लीजिए, let the fixed charge of taxi, हाँ जी, तो बोलिए कितने रुपए है, एक्स रुपए, हमें पता नहीं है, लेट कर रहे हैं। माना टैक्सी का नियत किराया, नियत किराया तो एक्स रुपए, and the and the per kilometre charges, per kilometre charges of taxi, तो कितना बच्चों, इसको मैं वाई रुपए मान लूंगा। कितने रुपए मान लूंगा? वाई रुपए मान लूंगा, ये टैक्सी है, ठीक है। तथा टैक्सी का प्रति किलोमीटर किराया, प्रति किलोमीटर किराया तो कितना आ गया? वाई रुपए। लो नाउ अब क्या करना है, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, प्रश्नानुसार क्या है बच्चों, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, प्रश्नानुसार। अब देखो मैं न्यूमेरिकल बना रहा हूं आपके लिए, कितना प्यारा न्यूमेरिकल बनाऊंगा, एक नंबर भयंकर। हाँ जी, कैसे? पहले केस में वो गया कितने किलोमीटर है? दस किलोमीटर। खर्च कितने रुपए हुए हैं? एक सौ पांच किलोमीटर। उस लाइन को अंडरलाइन कर लो। क्या करना अंडरलाइन, कि भाई गया कितनी दूर है? दस किलोमीटर, ठीक है, और किराया टोटल लगा कितना उसका? एक सौ पांच रुपए। किसके साथ? फिक्स चार्ज के साथ। मतलब जब भाई साहब हमारे गाड़ी में बैठेंगे तो भाई केस फर्स्ट बनेगा, और केस फर्स्ट में क्या बनेगा कि जैसे ही वो गाड़ी में बैठेंगे उसके ऊपर फिक्स किराया लग जाएगा, हाँ कि ना? भाई एक्स रुपए कौन है? फिक्स किराया, फिक्स चार्ज। जैसे ही गाड़ी में बैठेंगे मीटर ऑन होते ही उनके ऊपर फिक्स चार्ज लग जाएगा। प्लस प्लस भाई वो गए कितने किलोमीटर है? दस किलोमीटर है। भाई कितने किलोमीटर गए हैं? दस किलोमीटर गए हैं। और भाई एक किलोमीटर का किराया वाई रुपए, तो दस किलोमीटर का कितने रुपए? दस वाई। टोटल कितने रुपए खर्च हुए? एक सौ पांच। Equation number first. अब आ जाओ केस सेकंड में। हाँ भाई, केस सेकंड में कितने किलोमीटर गए हैं? पंद्रह किलोमीटर। कैसे गए होंगे? जैसे ही टैक्सी में बैठे होंगे उनके ऊपर फिक्स किराया लग गया होगा। अब गए कितने किलोमीटर? पंद्रह, ठीक है जी। अच्छा, जब एक किलोमीटर का किराया वाई रुपए, तो पंद्रह किलोमीटर का पंद्रह वाई। खर्च कितने हुए हैं? एक सौ पचपन रुपए। Equation number second. अब आपको सब्स्टिट्यूशन मेथड मैंने सिखाई रखा है, मान लो, हाँ हाँ जी भाई, क्या करेंगे? Take equation first, take equation first, समीकरण एक लेने पर x plus ten Y बराबर एक सौ पांच, ठीक, x की वैल्यू निकाल लो एक सौ पांच माइनस टेन वाई, ये आपके इक्वेशन नंबर थर्ड। अब आपको मैंने क्या सिखाया है कि अगर फर्स्ट लेते हो तो सेकंड में पुट करो, put x in equation second, ठीक है। x का मान समीकरण दो में रखने पर, x का मान समीकरण दो में रखने पर, ठीक है। अच्छा तो चलिए सेकंड क्या है, x plus पंद्रह वाई बराबर वन फिफ्टी फाइव, ठीक है। x plus में, अच्छा x plus में, सॉरी सॉरी सॉरी, अब देखो x plus में fifteen y is equal to one fifty five, और x की वैल्यू हमने निकाली कितनी है बच्चों, one hundred five minus ten y. ये हमने क्या निकाला है, ये हमने x की वैल्यू निकाली है, सही बात है। और प्लस में क्या है बच्चों, फिफ्टीन वाई, ठीक है। चलिए तो वन हंड्रेड फाइव, ये माइनस का टेन, ये प्लस का फिफ्टीन, तो क्या बचेगा, प्लस का फाइव वाई बराबर वन फिफ्टी फाइव। चलो अब क्या करेंगे, प्लस के एक सौ पांच को वहां लेके जाएंगे, बचेगा फाइव वाई, एक सौ पचपन माइनस एक सौ पांच वाई। हाँ जी हाँ जी, एक सौ पचपन में से एक सौ पांच गया, कितना बचेगा, पचास। पांच यहां मल्टीप्लाई कर रहा है, इधर आके क्या करेगा, डिवाइड। पांच से कट गया दस, तो y की वैल्यू कितनी आ गई, दस। नाउ अब क्या करेंगे, put y in equation third. वैसे तो किसी में भी रख दो कोई फर्क नहीं पड़ना, ये बातें मैं आपको बहुत पहले बता चुका हूं। तो क्या लिखोगे, y का मान समीकरण तीन में रखने पर, तो समीकरण तीन कितना है, समीकरण तीन है एक सौ पांच माइनस दस वाई, ठीक है। तो हाँ जी जल्दी बोलेंगे, y कितना है दस, एक सौ पांच माइनस सौ, एक सौ पांच में सौ गया पांच, तो बच्चों x आ गया पांच, y आ गया दस। तो उसने क्या पूछा था आपसे कि बच्चों फिक्स चार्ज कितना है टैक्सी का, तो है पांच रुपए, ठीक है। और आपसे पूछा कि भाई पर किलोमीटर कितना चार्ज है, तो ये क्या है दस रुपए। मैंने तो यहां पे लिख दिया, आप लोग पता कैसे लिखोगे, नीचे लिखोगे यहां पर कि द क्या लिखोगे, the fix charge of taxi is five rupees, और नीचे क्या लिखोगे, the per kilometre charge of taxi is ten rupees. Hindi वाले, टैक्सी का नियत किराया पांच रुपए, टैक्सी का प्रति किलोमीटर किराया दस रुपए, ऐसे मैंने तो आपको बस समझाने के लिए लिख दिया है, ठीक है। चलिए नोट कीजिए, एग्जाम में भी ऐसे ही करना है, ठीक है। फिर अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। चलिए बच्चों अगला क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है इसी का fifth part, three point three के थर्ड क्वेश्चन का फिफ्थ पार्ट लिखा हुआ है, a fraction becomes nine by twelve if two is added to both the numerator and the denominator. If three is added to the both the numerator and denominator it becomes five by six. Find the fraction. Hindi वाले कह रहा है बच्चों कि एक भिन्न है जो नौ बटा ग्यारह बन जाता है जब उसके अंश में और हर में दो जोड़ दिया जाए, और कह रहा है कि अगर उसी अगर उसी भिन्न में अंश में और हर में तीन जोड़ दिया जाए तो पांच बटा छह हो जाता है। तो बताइए वो भिन्न क्या है। अरे यार ये तो बहुत नकली क्वेश्चन है। देखो थ्री पॉइंट थ्री के थर्ड का फिफ्थ क्वेश्चन। पहले तो ये समझो। अच्छा बच्चों, P बटा Q, ये तो आपको पता है ना, ये फ्रैक्शन बोला जाता है इसे। क्या बोला जाता है इसे, मैं आपको बता दूं, इसे फ्रैक्शन बोला जाता है। हिंदी में इसे भिन्न बोला जाता है। कुछ लोग इसे, सॉरी भिंडी लिख दिया मैंने, सॉरी सॉरी, भिन्न बोला जाता है। कुछ लोग इसे बटा बटा भी बोलते हैं कि हाँ जी बटे में है, ठीक है, तो वो भी सही है, वो अपनी अपनी लैंग्वेज है, ठीक है। तो बच्चों एक बात याद रखना, ये फ्रैक्शन में जो ये ऊपर वाला पार्ट होता है ना, ये होता है न्यूमरेटर, और जो नीचे वाला पार्ट होता है ना वो होता है डिनोमिनेटर, डिनोमिनेटर, ठीक है। इस न्यूमरेटर को इंग्लिश में हिंदी में कहते हैं अंश, और डिनोमिनेटर को कहते हैं हर। क्या कहते हैं? डिनोमिनेटर को कहते हैं हर। तो पहले तो ये बात नोट कर लो कि हाँ जी आपको डिनोमिनेटर के बारे में पता होना चाहिए और न्यूमरेटर के बारे में पता होना चाहिए। न्यूमरेटर ऊपर वाला होता है, डिनोमिनेटर नीचे वाला होता है, ये आपको पता होना चाहिए। और इनको पूरे को हम क्या कहते हैं? फ्रैक्शन कहते हैं, भिन्न कहते हैं। अब जो जो उसने बोला है वह वो हम करेंगे, ठीक है। तो ये नोट कर लिया होगा आपने, ठीक है। अच्छा, अब क्वेश्चन में बोला क्या आपसे? क्वेश्चन में बोला है कि अगर हम न्यूमरेटर में डिनोमिनेटर में, अंश में और हर में दो जोड़ देते हैं तो नौ बटा ग्यारह बन जाता है। ठीक है जी, कर लेंगे। लेकिन एक बात बताओ, क्या हमें न्यूमरेटर की वैल्यू पता है? नहीं। क्या हमें डिनोमिनेटर की वैल्यू पता है? नहीं। तो पहले हम लेट करेंगे। Let the numerator is कितने है भाई? x। माना अंश है, माना अंश है कितना? x। And the denominator is, denominator is कितना है? y, ठीक है। तथा हर है, तथा हर है कितना? y। Now अब आपको पता ही है, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, प्रश्नानुसार हिंदी वाले क्या लिखेंगे? हाँ जी, अब एक बात बताओ, अगर ये न्यूमरेटर है, अंश है, और ये डिनोमिनेटर है, हर है, तो ये x बटा y होगा कि नहीं होगा? क्योंकि अंश तो ऊपर होता है, हर नीचे होता है, डिनोमिनेटर नीचे होता है और न्यूमरेटर ऊपर होता है, ठीक है। अच्छा, अब क्वेश्चन से क्वेश्चन में बोला गया है कि अगर मैं ऊपर भी दो जोड़ दूं और नीचे भी दो जोड़ दूं तो ये नौ बटा ग्यारह बन जाता है। तो ये क्या बन जाता है? नौ बटा ग्यारह। यानी ऊपर भी नौ दो जोड़ दिया जाए, नीचे भी दो जोड़ दिया जाए, तो इसकी वैल्यू क्या बन जाती है? नौ बटा ग्यारह। तभी तो बीच में बराबर लगाया है, क्योंकि ये कन्वर्ट किस में हुआ? नौ बटा ग्यारह में। बस बात खत्म। ग्यारह को इससे, इसको इससे, तो ग्यारह गुना x plus two, नौ गुना y plus two, ग्यारह एक्स बाईस, नौ वाई अठारह, प्लस का नौ वाई इधर आके माइनस का नौ वाई, या एक काम करो नौ वाई को इधर ही छोड़ दो, ठीक है। चलो एक काम करो, ले आओ नौ वाई प्लस का इधर आके माइनस का, अठारह इधर प्लस का, इधर आके माइनस का, इधर हो गया जीरो, तो ग्यारह एक्स नौ वाई, बाईस में से अठारह गया कितना बचा चार बराबर जीरो। ठीक है, इक्वेशन नंबर फर्स्ट या एक, हाँ इक्वेशन नंबर फर्स्ट। Now अब क्या है, अब है अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, ये तो केस वन था, अब केस टू, अब केस टू क्या है, केस टू कह रहा है कि देखो अभी भी फ्रैक्शन y बटा x बटा y ही रहेगा, लेकिन कहा है अब की बार बोला है कि अगर इसमें तीन जोड़ दूं और इसमें भी तीन जोड़ दूं, मतलब न्यूमरेटर में भी तीन जोड़ दूं और डिनोमिनेटर में भी तीन जोड़ दूं, तो अब ये कितना बन जाएगा, अब ये पांच बटा छह बन जाएगा। तो ठीक है जी, पांच बटा छह बना देते हैं। अब इसको इससे, इसको इससे, पता ना नीचे से नीचे नहीं होगा क्योंकि बीच में बराबर है। ये वाली बात मैं कम से कम दस बार बता चुका हूं तुम्हें। ठीक है, तो ये हो गया सिक्स एक्स छह तिया अठारह, पांच वाई, पांच तिया पंद्रह। ठीक है, तो ये हो गया सिक्स एक्स प्लस का पांच वाई इधर आके माइनस का पांच वाई, ठीक है, और ये पंद्रह प्लस का अठारह उधर जाके माइनस का अठारह, तो सिक्स एक्स माइनस पांच वाई बराबर माइनस तीन, equation number second, equation number second, और ये इक्वेशन नंबर फर्स्ट। ठीक है, अब भाई जिसकी भी वैल्यू निकालना चाहो निकाल लो, कोई फर्क नहीं पड़ता भाई। ठीक है, तो देखने में यही आसान लग रहा तो ले ले लो वही क्या, टेक इक्वेशन सेकंड, हिंदी वाले लिख लेंगे ना, समीकरण दो लेने पर ये प्लस माइनस का पांच वाई वहां जाके क्या बन जाएगा, प्लस का पांच वाई, माइनस तो तीन ही रहेगा, छह यहां पे क्या कर रहा है मल्टीप्लाई, इधर आके क्या करेगा डिवाइड। तो लो जी ये बन गई आपकी इक्वेशन नंबर थ्री। ठीक है, नाउ अब बच्चों जब आपने सेकंड इक्वेशन ली है तो पुट किस में करोगे, फर्स्ट में, तो लिखेंगे put x in equation first. ठीक है, अब देखो ग्यारह एक्स माइनस नौ वाई प्लस चार बराबर जीरो, तो ग्यारह एक्स, एक्स की जगह पे क्या रखूंगा जल्दी बताओ, एक्स की जगह पे रखूंगा पांच वाई माइनस तीन बटा छह, यही तो रखूंगा। ठीक है, और साथ में क्या है माइनस का नाइन वाई प्लस फोर बराबर जीरो। अब ग्यारह को पहले इससे मल्टीप्लाई करो तो पचपन वाई, फिर ग्यारह को इससे मल्टीप्लाई करो माइनस का तैंतीस बटा छह, माइनस का नौ वाई बटे में एक, प्लस का चार वहां जाके माइनस का, प्लस का चार वहां जाके माइनस का। अब क्या करना है, एक को इससे छह को इससे, तो कितना हो जाएगा पचपन वाई माइनस तैंतीस, और जब छह को, ये देखो ये छह को इससे मल्टीप्लाई करेंगे ना, तो छह को इससे करेंगे तो नौ छह चौवन वाई बटे में नीचे से नीचे की मल्टीप्लाई भी होएगी, छह कम छह बराबर माइनस का चार बटा एक। भाई पचपन में से चौवन गया, एक वाई माइनस तैंतीस, ठीक है, बटा छह बराबर माइनस चार बटा एक, एक इसके नीचे छह इससे, तो भाई एक से मल्टीप्लाई होगा ऐसे ही, छह इससे मल्टीप्लाई होगा, छह चौक चौबीस, माइनस का तैंतीस वहां जाके क्या होगा, प्लस का तैंतीस। हाँ भाई तैंतीस में से चौबीस गया, कितना बचेगा, छह तीन नौ, तो y की वैल्यू कितनी आ गई, नौ। y की वैल्यू कितनी आ गई, नौ। अब हमें क्या निकालना है, x निकालना है। Put y in equation third, y का मान समीकरण तीन में रखने पर, तो प्यारे बच्चों समीकरण तीन क्या है, समीकरण तीन देखो y की वैल्यू नौ माइनस तीन बटा छह, नौ पंजे पैंतालीस, हाँ जी पैंतालीस में से तीन गया बयालीस बटा छह, छह से काटोगे बचेगा सात, तो यानी बच्चों x की वैल्यू कितनी आई, x की वैल्यू आ गई सात, x की वैल्यू सात और y की वैल्यू नौ। तो उसे क्या चाहिए था क्वेश्चन में, उसे चाहिए था कि बताइए फ्रैक्शन कितना है, बताइए फ्रैक्शन कितना है, तो बस बात खत्म। Now the fraction is, now the fraction is, है ना, यहां पे हिंदी में लिखेंगे इस प्रकार भिन्न है, भिन्न है। तो बच्चों भिन्न क्या था, x बटा y, तो x कितना था सात और y कितना था नौ, आंसर आ गया सात बटा नौ। क्या आंसर आ गया, सात बटा नौ। तो देख रहे हो कितना छोटा सा क्वेश्चन है, नकली सा, मतलब आपको सिर्फ थोड़ी सी चीजें देखनी है, उसके बाद तो आपके लिए बच्चों का खेल है ये, ठीक है। चलो नोट करो, नोट करो इसे फटाफट, ठीक है, नोट करो इसे, फिर करवाता हूं। तो बच्चों अब आपने ये नोट कर लिया होगा, ठीक है, आप सभी ने इसे नोट कर लिया होगा। और अब बच्चों मैं आपको एक बहुत ही प्यारा क्वेश्चन कराने जा रहा हूं, बहुत ही प्यारा। वैसे मैंने सोचा तो था कि मैं अब इसी टाइप के कम से कम सात आठ क्वेश्चन करवा दूं, लेकिन मैं इस क्वेश्चन को कराने के बाद, ठीक है, इस क्वेश्चन को कराने के बाद मैं आपको तकरीबन तीन चार टाइप के क्वेश्चन और करवाऊंगा, ठीक है, आर डी शर्मा से। किससे करवाऊंगा, आर डी शर्मा से। या तो मैं तो ये भी सोच रहा हूं कि पहले एक काम करते हैं, एन सी ई आर टी कर लेते हैं, ठीक है, फिर मैं एक एक करके एक एक करके आपको बहुत सारे क्वेश्चंस करवाऊंगा ताकि आपकी प्रैक्टिस भी हाथों हाथ होती चली जाए, ठीक है। तकरीबन हर टॉपिक से हम दो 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 क्वेश्चन लेते चलेंगे, क्योंकि बहुत सारे टॉपिक्स हैं हमारे पास, इसलिए तकरीबन दो दो तीन तीन क्वेश्चन हम लेते चले जाएंगे, ठीक है। और फिर जो डाउट होगी तो फिर डाउट क्लास में हम उसको कवर करेंगे, ठीक है। चलिए तो शुरू करते हैं। लिखा हुआ है बच्चों जैकब के लिए, देखो थ्री पॉइंट थ्री के थर्ड का सिक्स्थ क्वेश्चन, और बड़ा प्यारा क्वेश्चन है, ठीक है, देखने में लग रहा है बस ऐसा, लेकिन है बहुत अच्छा क्वेश्चन। लिखा है भाई five year hence the Jacob of the age of Jacob will be three times that his son. Five year ago Jacob's age was seven times that of his son, what are their present age. Hindi में पांच साल बाद जैकब की आयु उम्र अपने बेटे की तीन गुना हो जाएगी और आज से पांच साल पहले जैकब की आयु अपने पुत्र की आयु का सात गुना थी, तो बताइए वर्तमान में उनकी आयु कितनी है। तो वर्तमान में इनकी आयु कितनी है। चलो पहली बात तो देखो यहां पे लिखा हुआ है जैकब और एंड his son, Jacob और उसका पुत्र। अब देखो यानी बच्चों अगर मैं यहां बात करूं जैकब की, जैकब की तो भाई जैकब भाई कौन है? फादर है, ठीक है। और सन जो उसका सन है मतलब जैकॉब्स पुत्र जो भी मान लो भाई ए, ए उसका बेटा है जो कि उसका कौन है? सन। अब इस केस में एक बात तो आपको समझ में आ गई होगी कि भाई एक चीज तो यहाँ पे फिक्स है। अगर भाई ये अगर देखो अंडरस्टूड सी बात है, इसमें कोई दो राय नहीं है भाई, सीधी बात है, अगर जैकब फादर है और ए सन है तो भाई कभी भी किसी भी हाल में सन तो बड़ा हो ही नहीं सकता, किसी भी हाल में, हर हाल में जैकब ही बड़ा होगा, ये बात तो फिक्स है, ठीक है, ये अंडरस्टूड सी बात है, इसमें कोई मजाक की या हंसने की बात या कोई हम भाई सीरियस हो जाओ, ऐसा कैसे हो सकता है, बेटा बड़ा हो गया है या भाई है, पा, पापा बड़े हो गए, ऐसा कैसे हो सकता है। तो भाई इसमें आपको बिल्कुल भी हैरानी वाली बात नहीं है, अपनी जगह पे बिल्कुल फिक्स है कि भाई जैकब फादर है तो ये तो बड़ा होएगा ही। अब बात आती है कि बेटे से उससे बेटे के साथ उसका रिलेशन जो रहा एज से रिलेटेड वो कैसा रहा। भाई कह रहा है इसमें दो कंडीशन दी गई है, एक तो आज से पांच साल बाद, जैसे अभी आज दो हज़ार बीस है, आज से पांच साल बाद क्या होगा दो हज़ार पच्चीस, और आज से पांच पांच साल पहले क्या था दो हज़ार पंद्रह। तो मतलब क्या, अगर मान लो मैं एक बात कहता हूं आपको, आप अपनी अपनी बात ले लो, अगर आप लोग अभी पंद्रह साल के हो तो दो हज़ार पंद्रह में कितने साल के थे, दस साल के। और अगर आप लोग अभी कितने के पंद्रह साल के हो, आज से पांच साल बाद कितने साल के होगे, बीस साल के। तो मतलब कहने का क्या है कि आज से पांच साल बाद जब देखा जाएगा तो एक बात बताओ आप, चलो आप अपने को और अपने मम्मी पापा में से किसी एक को या अपने भाई में से किसी एक को, सिस्टर में से किसी एक को कंपेयर करके देख लो। मान लो आपकी कोई बड़ी सिस्टर है, ठीक है, वो मान लीजिए भाई बीस साल की है और आप भाई पंद्रह साल के हो, जो भी मान लो पंद्रह अठारह जो मान लो आप, ठीक है <coughs> सॉरी, ठीक है। अब एक बात बताओ, मैं कहता हूं कि अगर आप लोग पंद्रह साल के हो और मैं कहूंगा कि भाई आज से पांच साल बाद आपकी एज क्या होगी, तो आप तो तुरंत बोलोगे भाई मैं पंद्रह हूं तो आज से पांच साल बाद मैं बीस साल का होऊंगा, ठीक है। तो अब एक बात बताओ, और फिर मैं पूछूं बताओ फिर आपकी बहन कितने साल की होगी, तो फिर आप क्या जवाब दोगे?
आप क्या बोलोगे? क्या आप बीस साल बोलोगे? नहीं। अरे भाई, जब पांच साल आपकी एज बढ़ी है तो आपकी सिस्टर की भी तो पांच साल आगे बढ़ी होगी, आपके घर के हर एक मेंबर की भी तो पांच साल आगे बढ़ी होगी। मतलब अगर मैं ये कहता हूं कि आपके घर में चार मेंबर है ना, अगर आप पांच साल आगे बढ़ रहे हैं तो उन बाकी तीन मेंबरों की भी एज पांच पांच साल आगे <coughs> सॉरी बढ़ेगी। क्यों भाई? क्योंकि जो टाइम होता है वो सबके लिए कॉमन होता है, चाहे एक दिन बढ़े, चाहे पांच दिन बढ़े, चाहे पांच साल बढ़े, वो सबके लिए कॉमन तरीके से बढ़ता चला जाएगा। ठीक है, तो यानी अगर हम पांच साल बाद की बात करें तो जैकब की एज के साथ उसके बेटे की एज भी बढ़ेगी, और पांच साल पीछे की बात करें तो अगर जैकब अगर तीस साल का है तो पांच साल पहले कितने का होगा? पच्चीस का। और मान लो इसका बेटा अभी सात साल का है, मान लो जैकब तीस साल का है, ठीक है, इसका बेटा सात साल का है, फॉर एग्जाम्पल मान के चलते हैं, ठीक है, तो आज से पांच साल पहले कितने का होगा? पच्चीस का <coughs> सॉरी, और इसका बेटा भी पांच साल पहले कितने का होगा? दो साल का, ठीक है। और अगर जैकब आज से पांच साल बाद कितने का हो जाएगा? पैंतीस का, तो इसका बेटा भी आज से पांच साल बाद कितने का हो जाएगा? बारह का। तो मतलब क्या हुआ कि भाई अगर फादर की एज को पीछे कर रहे हैं तो बेटे की एज भी पीछे जा रही है, और फादर की एज को आगे बढ़ा रहे हैं तो बेटे की एज भी आगे बढ़ रही है। लेकिन बात रही बड़े की और छोटे की, तो छोटा हमेशा बेटा ही रहेगा, ठीक है। यहां तक बात देखो मैंने कर दी आपको क्लियर, ठीक। चलिए इतनी बात तो समझ में आ गई कि जब भी एज घटाएंगे तो दोनों की घटाएंगे और जब भी एज बढ़ाएंगे तो दोनों की बढ़ाएंगे। अब बात अब आते हैं क्वेश्चन पे। क्वेश्चन में कहा है कि जो जैकब है वो आज से पांच साल बाद अपने बेटे की एज का तीन गुना रहेगा। मतलब अगर वो उसका फादर तीस साल का है तो उसका बेटा दस साल का रहेगा, समझ रहे हो? तीन गुना, तीन गुना मतलब क्या? अपने बेटे की एज का थ्री टाइम्स रहेगा। अगर बेटा दस साल का तो फादर क्या रहेगा? तीस साल का, ठीक है। अगर बेटा पंद्रह साल का है तो भाई वो कितने का रहेगा? पैंतालीस साल का, समझ रहे हो? चलिए तो अब देखते हैं जरा। तो सबसे पहले तो एक काम करो, let the age of Jacob, तो कितना है भाई? एक्स ईयर्स, क्योंकि हमें पता थोड़ी कितने साल का है। या एक काम करो, let the present age, ऐसे लिखो, let the present age of Jacob, ऐसे लिखो, तो कितना आ जाएगा? X years. Hindi में माना जैकब की आयु वर, की वर्तमान आयु।
ठीक है, वर्तमान आयु एक्स ईयर्स, ठीक है, and the present age of Jacob's son, ठीक है, तो कितना बच्चे, उसके बेटे की आयु कितनी है, वाई ईयर्स, तथा जैकब के बेटे की आयु, वैसे तो बेटा मत लिखना पुत्र लिखना, ठीक है, पुत्र की आयु। राइटिंग थोड़ी गंदी है मेरी, ठीक है, समझने की कोशिश करना, जो मैं बोल रहा हूं उसको पढ़ते रहना साथ, ठीक है। अच्छा, अब क्या है, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, प्रश्नानुसार, प्रश्नानुसार भाई कभी भी कोई इक्वेशन कब बनती है, जब दोनों टर्म आपस में इक्वल हो, ये बात मैं शुरू से सिखाता आ रहा हूं, ठीक है। अच्छा, तो केस फर्स्ट में अगर देखा जाए तो हो क्या रहा है भाई, फादर की एज है ना, नहीं पहले और आ, केस फर्स्ट में बताया क्या है कि आज से पांच साल बाद, तो लो यहां पे लिखेंगे केस फर्स्ट में आफ्टर फाइव इयर्स, हिंदी वाले लिखेंगे पांच साल बाद। हाँ जी, पांच साल बाद रिलेशन कैसा रहेगा भाई, फादर अभी कितने का है, एक्स का, बेटा अभी कितने का है, वाई का, लेकिन आज से पांच साल बाद फादर की एज में पांच प्लस होगा कि नहीं होगा, बिल्कुल होगा। क्यों, मैंने बताया ना कि भाई मान लो अगर भाई हमारे हमारे में से किसी के भी फादर, अगर हमारे में से किसी के भी फादर चालीस साल के हैं, अगर मैं एक बात कहता हूं, अगर हम में से किसी के भी फादर चालीस साल के हैं तो आज से पांच साल बाद कितने के होंगे, वो पैंतालीस के होंगे। तो बस सेम चीज, यानी कि अगर भाई जैकब एक्स साल का है तो पांच साल बाद कितने का होगा, एक्स प्लस पांच। और बच्चे अगर मान लो आपकी एज पंद्रह साल है तो आज से पांच साल बाद कितनी होगी, बीस साल। यानी आप क्या कर रहे हो, वो पांच ऐड कर रहे हो, क्या कर रहे हो, पांच ऐड कर रहे हो। तो भाई जब फादर की एज बढ़ेगी तो बेटे की रुके थोड़ी रहेगी, बेटे की भी बढ़ेगी। अच्छा, अब आता है रिलेशन। तो भाई इसने बोला रिलेशन में कि भाई जो फादर है आज से पांच साल बाद, फाइव ईयर आफ्टर, ठीक है, हेंस फाइव ईयर, फादर जो होगा बेटे का तीन गुना होगा, बेटे की एज का कितना होगा, तीन गुना होगा। तो इसका मतलब भाई आपको मैंने देखो पहले भी समझाया था कि ये मल्टीप्लाई वाला काम जो करते हैं और ऐड वाला, एक्स्ट्रा ऐड वाला काम जो करते हैं, हम हमेशा किसके साथ करते हैं, छोटे के साथ। तो भाई इसमें तो कोई बात, कोई दोहराई नहीं है कि इसमें बड़ा और छोटा कौन है। तो सीधी बात है भाई, बड़ा तो हमेशा फादर ही रहेगा और छोटा हमेशा बेटा ही रहेगा। तो भाई फादर कितना बड़ा है, तीन गुना, तो बस वो तीन किसके साथ लगाओगे, बेटे के साथ, और बीच में लगा दो बराबर, कर दो सॉल्व। एक्स प्लस फाइव अंदर मल्टीप्लाई थ्री वाई अंदर मल्टीप्लाई पंद्रह, उठा के यहाँ ले आओ, एक्स प्लस सॉरी प्लस का थ्री वाई इधर आके माइनस का थ्री वाई प्लस का पांच वहां जाके माइनस का पांच, तो ये एक्स माइनस थ्री वाई और आ गया दस, इक्वेशन नंबर फर्स्ट। कोई दिक्कत किसी को? अब आ जाओ केस नंबर सेकंड में। और केस नंबर सेकंड क्या है, five year ago, five year five years ago, पांच साल पहले, पांच साल पहले, ठीक है। अच्छा, अभी जो है जैकब की प्रेजेंट एज कितनी है, एक्स, और उसके बेटे की प्रेजेंट एज कितनी है, वाई। जैसे मैंने क्या बताया कि अगर मान लो आप में से किसी के भी फादर की एज फोर्टी इयर्स है, तो आज से पांच साल पहले आपके फादर की एज क्या रही होगी, पैंतीस, ठीक है। या आप अपने आप को ले लो कि अगर आपकी एज अभी पंद्रह साल है तो आज से पांच साल पहले कितनी रही होगी, दस साल। इसका मतलब आपने अपनी एज में क्या किया, माइनस। तो भाई अगर फादर माइनस कर रहे हो तो फादर की एज में क्या हुआ, एक्स माइनस पांच। भाई जब फादर की एज घटेगी तो बेटे की एज भी तो घटानी पड़ेगी, दोनों को बराबर रखना पड़ रहा है। अच्छा, तो कह रहे कि पांच साल पहले, पांच साल पहले फादर बेटे से सात गुना बड़ा था, बेटे से सात गुना बड़ा था। भाई जब बेटे से सात गुना बड़ा है तो सही बात तो इतना हमें पता है कि बेटा तो छोटा ही है, तो वो सात किससे मल्टीप्लाई करेंगे, बेटे से, बराबर रख देंगे, बात खत्म। सॉल्व करेंगे सेवन वाई और सात को पांच से सात पंजे पैंतीस, सात वाई इधर आके क्या बन जाएगा, माइनस का सात वाई, माइनस का पांच वहां जाके क्या बन जाएगा, प्लस का पांच। क्या बन गया अब ये, x minus seven Y, पैंतीस में से पांच गया माइनस का तीस, इक्वेशन नंबर सेकंड। कोई दिक्कत? ठीक है, अब क्या करना है, सॉल्व करना है। तो जो इक्वेशन आसान लगे वो कर लो। तो फर्स्ट आसान लग रही है तो क्या लिखेंगे, पुट, कुछ गड़बड़ तो नहीं की हमने, ठीक, हाँ लेंगे हम, क्या लेंगे, take equation first, take equation first. हाँ जी, तो x minus three Y बराबर दस। हाँ जी, तो क्या करेंगे, उठा के थ्री वाई वहां ले जाओ तो क्या बन जाएगा, प्लस का three y, equation number third. ठीक है, अब क्या करेंगे, अब आपको पता ही है x मिल गया और लिया कौन सा था, फर्स्ट, तो किस में रखेंगे, सेकंड में। Put x in equation second. Hindi वाले क्या लिखेंगे, x का मान समीकरण दो में रखने पर। ठीक है, तो चलिए x minus सात वाई बराबर माइनस तीस। हाँ जी, x की वैल्यू कितनी है जल्दी बता दो, x की जगह पे क्या रखेंगे, टेन प्लस थ्री वाई, कोई दिक्कत? अच्छा, माइनस का सेवन वाई बराबर माइनस थर्टी, तो टेन ये माइनस का फोर वाई माइनस का थर्टी। बच्चों ये ये माइनस का फोर वाई वहां प्लस, माइनस का थर्टी इधर आके प्लस, माइनस का फोर वाई वहां जाके प्लस, थर्टी और टेन फोर्टी वाई, फोर यहां मल्टीप्लाई कर रहा है, यहां आके डिवाइड करेगा, फोर से काटेंगे टेन, तो बच्चों y की वैल्यू आ गई टेन, यानी बेटा तो भैया है दस साल का। बेटा कितने साल का है, बेटा है दस साल का। अब आगे बढ़ते हैं, ठीक है, तो भाई बेटे की एज आ गई, y आ गई, अब पुट कर दो इसको थर्ड में, put y in equation थर्ड, y का मान समीकरण तीन में रखने पर x बराबर ten plus three y, ten plus three y बताओ बच्चे, y की वैल्यू अभी अभी दस निकाली है आपने, तो दस प्लस में तीस और x की वैल्यू चालीस, तो बस बात खत्म। हाँ जी, x कौन था? x था जैकब। तो बच्चों जैकब की एज कितनी आई? फोर्टी इयर्स, जबकि बेटे की एज क्या है y, y कितना आया? टेन इयर्स। तो आपको यहां पे लिखना है, ये ये बकायदा लिखना है आपको नीचे, यहां मेरी तरह शॉर्टकट मत मार देना, नंबर कट जाएंगे वहां एग्जाम में, ठीक है, शॉर्टकट नहीं मारना है, वहां एग्जाम में लिखना है कि भाई जैकब की वर्तमान आयु चालीस साल, present age of Jacob forty years, present age of Jacob son ten years, Jacob के पुत्र की आयु टेन इयर्स, इस तरीके से, ठीक है। तो ये समझ में आ गया होगा आपको, ठीक है। एक एक बात मैंने क्लियर कर दी इसमें, और देखो भगाना मत वीडियो को, कहीं भगा भगा के देखो, ठीक है, पूरी वीडियो को तसल्ली से आराम आराम से देखना जैसे मैंने समझाया है। जब ऐसे समझोगे तो एक एक पॉइंट क्लियर होगा, ठीक है। अब आपको मैं ना कुछ होमवर्क दे रहा हूं, ठीक है, मुझे सेंड करना वो, जैसे बता देता हूं कौन कौन से क्वेश्चन हैं जो आपको करके दिखाने हैं मुझे। देखो कुछ क्वेश्चन दे देता हूं। एक तो थ्री पॉइंट फोर का सेकंड का फर्स्ट क्वेश्चन, सेकंड का सेकंड क्वेश्चन, फोर्थ क्वेश्चन और फिफ्थ क्वेश्चन। ये चारों क्वेश्चन बिल्कुल टैक्सी वाले की तरह है जो आज कराया है, ये क्या नाम है जैकब वाले की तरह है, और किसकी तरह है वो क्या नाम है टैक्सी वाले की तरह और फ्रैक्शन वाले की तरह। ये चारों क्वेश्चन वही है, टैक्सी, एज और फ्रैक्शन वाले, लेकिन ये है कहां पर? थ्री पॉइंट फोर में। कहां पर है ये? थ्री पॉइंट फोर के सेकंड में। तो ये चार क्वेश्चन आप लोगों को करके मुझे भेजने हैं, ठीक है। सही होंगे तो ठीक, वरना मैं तो कराऊंगा ही, ठीक है। तो ये आज की क्लास यहीं खत्म करते हैं बच्चों, ठीक है। इसको अच्छे से कीजिएगा, बाकी मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। कल साइंस की क्लास होगी और साइंस की क्लास में हम लोग आगे बढ़ेंगे सेकंड चैप्टर के साथ, एसिड बेस एंड सॉल्ट, ठीक है। चलिए बाय।